जय हिंद friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z army group D recruitment 2022। दोस्तों आपके टोटल 50 पोस्ट पे नया रिक्रूटमेंट निकला था, जिसके एप्लीकेशन फॉर्म आपको भर के आज जो कि मैं बताने वाला हूं लाइव, और इसमें आपको ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना है और आपका ये भर्ती ऑल इंडिया के कैंडिडेट के लिए रहेगी। बार बार मत पूछिए क्या मैं हरियाणा से हूँ, यूपी से हूँ, बिहार से हूँ, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ। ऑल इंडिया का मतलब ऑल जो स्टेट एंड ऑल आपके दोस्तों जो आपके लगते हैं, जैसे आपके केंद्र शासित प्रदेश, सभी के सभी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस प्रकार से फिलअप करना है, कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगाने हैं। सभी कैंडिडेट के सभी जवाब आपको मिल जाएंगे। कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर दी जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों रिक्रूटमेंट के बारे में पूरी डिटेल को हम जानने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों हम जो एक एक जो आपका स्टेप बाय स्टेप जान लेते हैं। सो गाइज ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जहां पे आपको भर्ती के नोटिफिकेशन, एप्लीकेशन फॉर्म बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सबसे फास्ट आपको यहां पे मिल जाते हैं। यहां पे आपके लिए दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट कर दिया है बहुत पहले, और ये आपका नोटिफिकेशन है, इसको आप जो पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपके लिए यहाँ पे डाउट ग्रुप भी बनाया गया है, तो आप डाउट ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें भी काफ़ी सारे कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप सभी के लिए लिंक प्रोवाइड करवा दिए हैं, तो आप जाओ टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। चलिए हम एप्लीकेशन फॉर्म को देख लेते हैं। सो गाइज आप सभी के कमेंट थे कि सर पैसे लगेंगे, तो बिल्कुल आपका कोई भी पैसा नहीं लगने वाला। एक चीज़ नोट कीजिएगा, किसी का कुछ भी नहीं लगने वाला। तो ये चीज़ आप जो बिल्कुल भी निकाल दीजिए कि हमारा पैसा लगेगा, कुछ भी नहीं लगेगा। सिर्फ आपको जो मैं बता रहा हूँ वही स्टेप बाय स्टेप आपको कार्य करना है। अपनी पोस्ट का नाम लिखेंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाएंगे, उसको चेक करेंगे, अपना कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखेंगे। अगर आपकी शादी हुई है तो आप जो उनका, आप जो सन, डॉटर, वाइफ जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पे मेंशन करेंगे, अन्यथा आप इसे रिक्त छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पे अपनी डेट ऑफ लिखनी है, फिर आपकी जो 9 मार्च आपकी last date है उसके अकॉर्डिंग आपकी एज कितने साल की हो चुकी है तो उसको आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। आपके यहाँ पे नेशनलिटी मेंशन करेंगे जो कि इंडियन है। उसके बाद स्टेट मेंशन करेंगे, अपना एड्रेस लिखेंगे, कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे लिखना होगा। उसके बाद आपके लिए इम्पोर्टेंट है दोस्तों अपना कॉन्टैक्ट डिटेल्स नंबर, क्योंकि या तो आपको कॉल आएगी या फिर आपको मेल किया जाएगा। आपको 19 जो कि आपका दोस्तों यहाँ पे 9 मार्च और 16 मार्च दो महत्वपूर्ण डेट है।
16 मार्च को आपको interview के लिए बुलाया जाएगा, तो यहाँ पे ही आपको कॉल या मैसेज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो इस चीज़ को आप नोट कीजिएगा। यहाँ पे आपको इसको नहीं भरना है, ये आपके उन कैंडिडेट के लिए है जो पहले से सिलेक्टेड यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको इसको खाली छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली डिटेल देनी है, लेकिन फैमिली डिटेल आप कहाँ से देंगे, जो कैंडिडेट आप मैरिड हैं तो आप जो इस डिटेल को भरेंगे, अन्यथा आप खाली छोड़ देंगे, सिंगल वाले पे मेरी तरह टिक करके छोड़ देना। उसके बाद हम दोस्तों नेक्स्ट पेज की ओर आपका रूबरू होते हैं। उस ये आपका फर्स्ट पेज जो था वो फॉर्म का आपका यहाँ पे क्लियर हो गया होगा और यहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो को चिपका देना है। नेक्स्ट पेज रहेगा आपका एजुकेशन डिटेल का। आपको अपनी एग्जामिनेशन की जो है यहाँ पे ये नहीं कहा गया है कि आप दसवीं पास कैंडिडेट, बारहवीं पास कैंडिडेट, बीएससी, आप जितनी भी मतलब एजुकेशन कर रखी है वो सारी डिटेल आप यहाँ पे डाल सकते हैं। बीएससी कर रखी है तो आप बीएससी की भी अपनी डिटेल दे सकते हैं। एग्जामिनेशन आपके मार्क्स कितने आए, परसेंटेज आपको डिवीजन देनी है, जो आपकी यहाँ पे डिवीजन है साठ से कम परसेंटेज है तो आप सेकंड डिवीज़न में हैं, और अगर आप साठ से ज़्यादा हैं या साठ हैं तो आप फर्स्ट डिवीज़न में हैं। तो यहाँ पे आपको सब्जेक्ट जो आपके टेंथ में थे उसको और आप किस रिकग्नाइज्ड बोर्ड से आपने जो कि यहाँ पे दसवीं बारहवीं की है तो ये आपको डिटेल यहाँ पे डालनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज करनी है। दो लैंग्वेज यहाँ पे चूज कर सकते हैं, एक लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, तीन लैंग्वेज आप अपनी बता सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, उनके अलावा आपको ज्ञान है तो आप उसको भी मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है लैंग्वेज कैन रीड. उसके बाद एक्सपीरियंस, अगर एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे एक्सपीरियंस की पूरी डिटेल डालेंगे, अन्यथा आप इसको खाली छोड़ देंगे। हेल्थ के बारे में क्या बताना भाई, आप जो हेल्थ का जो यहाँ पे इसको खाली छोड़ सकते हैं, कोई इशू नहीं है, अगर आप भरना चाहें तो भर भी सकते हैं। नेक्स्ट पेज की ओर हम रूबरू होते हैं। सो गाइज ये नेक्स्ट पेज के अंदर आपको ये कहा गया है कि आपको दो नॉमिनेट यानी आपको यहाँ पे दो रिलेटिव नहीं होने चाहिए। रिलेटिव का मतलब आपका भाई यानी जो आपके परिवार फैमिली में नहीं होना चाहिए, आपके मेंबर में। इनके अलावा जो आपके दोस्त हैं, कोई आपके अदर जो यहाँ पे फ्रेंड है, तो उनको यहाँ पे आपको डिटेल देनी है दो की, और उनका एड्रेस देना है। और उनका आपको जैसे पूरा कंप्लीट एड्रेस है, जैसे उसका नाम दे दिया, उनके पिता का नाम दे दिया, और उनके यहाँ पे आपका गांव का नाम दे दिया, तहसील दे दी, डिस्ट्रिक्ट दे दी, तो ये चीज़ आपको देनी है। तो दो मैंने यहाँ पे ऐसे ही डाले हैं, एक दोस्त का, और यहाँ पे आप फ्रेंड लिख सकते हैं, दोस्त लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको दो डिटेल देनी है।
उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, कब आप भेज रहे हैं उसको डेट मेंशन करेंगे, फिर आप सिग्नेचर करेंगे अपना खुद का। जैसे ही आप मान लो 9 मार्च last date है तो आप उस तक जो भेज सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट भेजने हैं और आपको करना क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट ये भी है। तो दोस्तों आपको एक तो 10वीं का मार्कशीट है, 12वीं का मार्कशीट है, यानी आपको एजुकेशन सर्टिफिकेट जो एजुकेशन जो आपकी मार्कशीट है उनको यहाँ पे आपको भेजना है। 10वीं 12वीं अगर आप कॉलेज का लगाते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट है, रजिस्ट्रेशनल सर्टिफिकेट है, उसको लगा देना। और उसके बाद आप एक आधार कार्ड ही लगा सकते हैं, पैन कार्ड लगा सकते हैं, यानी एक आइडेंटिटी जो है आपको देनी होगी। और इन सभी को आपको दोस्तों स्कैन कर लेना है। स्कैन कैसे करते हैं आपको पता है, बहुत सारी ऐप आती हैं, स्कैनर आता है, स्कैनर से सभी को एप्लीकेशन फॉर्म, आप जो एप्लीकेशन फॉर्म तो ऐसे ही रखने देना, उनको स्कैन करना और इन सभी की इंक्लूड एक पीडीएफ तैयार कर लेना। इन पीडीएफ को तैयार करने के बाद आपको मैं बता देता हूं कि कैसे भेजना है। इन सभी को एक जगह पीडीएफ तैयार कर लेनी है सभी की, फिर आपको कहां से भेजना है ये बता देता हूँ। सो गाइज आपको सीधा ही जैसे आपका डॉक्यूमेंट भेजते हैं, डॉक्यूमेंट भेजने के बाद आपको जीमेल पे भेजना है। तो जीमेल पे यहाँ पे आपको उसकी जीमेल मेंशन कर देनी है, मैंने कॉपी करके रखी है, तो ये जीमेल है आपको यहाँ पे भेजनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक तो पोस्ट लिख देनी है कि पोस्ट और अपना नाम लिख देना है कि आपकी पोस्ट किस पोस्ट के लिए भेज रहे हो और आप अपना नाम लिखेंगे। फिर आप जो अपनी, अ, जो है, जो है आप जीमेल आईडी भी आप अपनी मेंशन कर देना कि आपकी जीमेल आईडी ये है। तो उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, अपनी एप्लीकेशन फॉर्म जो वहाँ से आ जाएगी, आप सीधे जो गैलरी से आप इसे डायरेक्ट सेलेक्ट करेंगे तो, और उससे फिर आपको इस सेंड वाले क्लिप पर क-, जो कि क्लिक करना है। आपको सभी की पीडीएफ तैयार कर लेनी है जो एप्लीकेशन फॉर्म है और उनको, अ, दोस्तों, और आपकी जो 10वीं का मार्कशीट है, 12वीं का मार्कशीट है, इन सभी की एक जगह पीडीएफ तैयार करके आपको इस प्रकार से यहाँ पे भेजनी है। सो गाइज आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, मैंने आई, आई होप आपके सभी के डाउट क्लियर कर दिए हैं और आप थोड़ा सा जो है यहाँ पे इनको, अ, क्लियर आप जो दोस्तों भेज सकते हैं। सो गाइज आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।